जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम। कैसे आप सभी लोग? आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो गाइस आप सभी साथियों को बता दूँ, यहाँ पर जो है 10th का रिज़ल्ट आया है, 12th का रिज़ल्ट आया है। अब काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनके किसी न किसी नाम में या फिर पापा के नाम में या फिर आपके जो है डेट ऑफ बर्थ में गलतियाँ हुई होगी। अब वह गलतियाँ सुधारने के लिए कैसे करना है, क्या करना है। अब काफ़ी साथियों के जो है स्कूल में जो भी स्टूडेंट है, काफ़ी जो साथी ऐसे भी होंगे जिनके स्कूल से सारे प्रोसेस करवा दी जाती होगी। अब काफ़ी ऐसे साथी होंगे क्योंकि गाइस आगे चल के हमें प्रॉब्लम्स होती है। जो भी आप लोग गवर्नमेंट जॉब लेने जाएंगे या गवर्नमेंट का कोई भी फॉर्म डालेंगे, आपको 10th की Marksheet और 12th की Marksheet के अकॉर्डिंग ही आपको फॉर्म फिल करना रहता है। अगर उसी Marksheet में हमारा नाम गलत रहा या फिर सरनेम गलत रहा तो बहुत दिक्कतें आती है। इसलिए आपका अभी टाइम है आपका, आप लोग इस प्रोसेस को पूर्ण कर सकते हैं। ये सारी प्रोसेस ऑनलाइन होने वाली है, मतलब ऑनलाइन होने वाली प्रोसेस है। यह कैसे होगी मैं सारा कुछ और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगना है, चाहे जिन साथियों की Marksheet घूम चुकी होगी वह अपनी डुप्लीकेट Marksheet भी आप लोग बोर्ड से मंगवा सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको एमपी ऑनलाइन के माध्यम से ही मिलती है। मैं सारा कुछ इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला आपको, आपके घर में ही पोस्ट ऑफिस के द्वारा ये Marksheet आने वाली है। तो चलिएगा वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ। अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक और नीचे कमेंट्स जरूर छोड़ना है। देखिए ये माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश एमपी ऑनलाइन का ऑफिशियल जो है फ्रंट पेज है। यहाँ पर आपको जो क्लिक करना है, अगर आप लोग फॉर्म डालते हैं तो सेकंड वाले पर आपको क्लिक करना है। सेकंड वाले पर जैसे ही मैं क्लिक, क्लिक किया, इस तरीके से एक नया इंटरफेस ऑन होगा। अब यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा यहाँ पर क्या लिखा है। ठीक है सर, यहाँ देखिए आप लोग जो है क्या क्या करवा सकते हैं। इसमें आप लोग जो है डॉक्यूमेंट जो है Migration मंगवा सकते हैं जिनका नहीं होगा, या फिर आप लोग जो है Certificate मंगवा सकते हैं, Marksheet मंगवा सकते हैं। तो मैं सिंपली जो है किस पर क्लिक करूँगा, एप्लीकेशन जो फॉर्म है, तो इस तरीके से आपका यहाँ पर हो आ चुका होगा फ्रंट पेज, जहाँ पर क्या लिखा है, कक्षा का नाम लिखा है, परीक्षा लिखी है, दस्तावेज का प्रकार लिखा है, वर्ष लिखा हुआ है, रोल नंबर। अब मैं सभी आपके सामने फिल करूँगा। मैं देखूँगा 12th का, ओके, परीक्षा होगी मेन, अगर आपको सप्लीमेंट्री का मंगवाना है। चलिए मैं तो करूँगा गाइस आपके लिए Correction Marksheet. ठीक है, Correction Marksheet ईयर आपको डालना है। ठीक है, मैंने ईयर भी यहाँ पर आपका डाल चुका है। ओके, और सही ईयर, जिस ईयर में आप लोग पास हुए उसी ईयर डालना है, दूसरे ईयर का खुलेगा ही नहीं। ओके, दूसरे ईयर का अगर आप लोग चाहेंगे तो वहाँ पर आपका खुलेगा ही नहीं। चलिए मैं यहाँ पर जो है आपका रोल नंबर पुट कर देता हूँ, एक मिनट।
देखिए देखिए गाइस, मैंने यहाँ पर रोल नंबर फिल किया है। देन उसके बाद इस तरीके से जो आपका नाम है, ठीक है, अगर आपको उपनाम भी जोड़ना है तो उपनाम भी यहाँ पर आएगा। ये आपका पूरा बायोडाटा खुल चुका है, आप लोग का नामांकन, आपका सेंटर, ये सब कुछ सब खुल चुका है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया है, कृपया पहचान पत्र आधार कार्ड को जो है ना मतलब अपलोड ना करें, आधार कार्ड को अपलोड ना करें इन्होंने कह दिया है। आपको पहचान पत्र के तौर पर दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करना है। और जैसे कि मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आप लोग voter ID, PAN card, driving licence या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ या फिर आपका एफिडेविट या फिर पासपोर्ट या फिर आपका जो है देन कोई भी लगा सकते। तो आप लोग बेस्ट है, चाहे वोटर आईडी लगाइए, चाहे यहाँ पर आपको पैन कार्ड लगाना है। देन उसके बाद लगाने के बाद यहाँ पर उसका क्रमांक डालना है और यहाँ पर उसको फ़ोटो अपलोड करना है आपको। जो आपको यहाँ पर स्टार सरी जो दिख रहा होगा, देखिए यहाँ पर कुछ स्टार दिख रहा होगा रेड वाला, तो उस कॉलम को आपको फिल करना ही करना है, ठीक है, उसके बिना फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा। हाँ, अब देखिए आपको संशोधन किस में करना है, किस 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 में संशोधन होगा। देखिए छात्र के नाम में संशोधन होगा, पिता के नाम में संशोधन होगा, माता के नाम में संशोधन होगा और नामांकन क्रमांक में संशोधन होगा आपका। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपको क्या लगेगा, यहाँ पर आपको पूरा आपका जहाँ वर्तमान पता है आपको वो टोटल आपको आपका पूरा वर्तमान पता लगेगा, ठीक है। और उसके बाद आपको पूरा फिल करना है, क्या नाम है, कॉलोनी, शहर, राज्य, मोबाइल नंबर और ये चेक बॉक्स दिख रहा है आपको, इस चेक बॉक्स को पूरी सिंपल प्रोसेस है, कोई भी दिक्कत वाली प्रोसेस नहीं है, आप लोग आसानी से कर पाएंगे। और यहाँ पर जो देखिए क्या लिखा है घोषणा पत्र में कि मैं एतद घोषणा करता हूँ या करती हूँ कि इस आवेदन पत्र में मेरे द्वारा दी गई प्रविष्ट सत्य मतलब पूरी जानकारी सत्य है। यदि कोई गलत जानकारी पाई जाती है तो पता है कि आपके विरुद्ध अपराध कर मतलब जो है बोर्ड द्वारा विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी, यह इन्होंने कह दिया है। और उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट बटन को क्लिक करना है। तो ये फॉर्म जाएगा बोर्ड के पास, बोर्ड देखेगा आपके पुराने Marksheet को और नए Marksheet जो है अगर गलतियाँ होगी और आपने किस चीज़ के लिए गलती बोली है वो आपको जो है यहाँ पर फिल करना होगा। जैसे कि छात्र का नाम पर आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पर पहले क्या नाम था सर, अजय नाम था, और अब क्या नाम है, जैसे कि आपका अजय। किसी किसी के फादर के नाम में स्पेलिंग मिस्टेक होती है तो आपको पहले लिखना है आपको छात्र, केवल छात्र का नाम, उसके बाद आपके पिता का नाम लिखना है। ओके, तो ये सारी जैसे कि नामांकन में गलत होगा तो आप लोग नामांकन भी एडिट करवा सकते हैं। तो ये सारा कुछ फैसिलिटीज़ मिलती है आपको। डुप्लीकेट Marksheet में भी यही प्रोसेस करना रहता है। ओके, अगर आपको डुप्लीकेट Marksheet मंगवाना है तो यही प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। तो डुप्लीकेट Marksheet की मैं प्रोसेस यहाँ पर जो है सेम प्रोसीजर है डुप्लीकेट Marksheet की भी, ठीक है। अगर Migration मंगवाना होगा तो Migration के भी सेम प्रोसेस है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर दिक्कतें आती है तो कमेंट बॉक्स से आपके लिए आप लोग प्रॉपर कमेंट्स कर सकते हैं। बट मैं पर्टिकुलर सारे जो साथी है मैं सभी का कमेंट्स देखता हूँ, पर्टिकुलर सभी का रिप्लाई करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो शेयर कीजिएगा, ताकि जिन साथियों के साथ ये प्रॉब्लम है, चाहे किस ईयर से प्रॉब्लम है, उन सभी का मैं बता दूँ आपको कि किस ईयर से प्रॉब्लम वाले इस जो है समस्या का समाधान कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। चलिए ये आप लोग समाधान कर सकते हैं कब से सर, 2000 जो है 3 से यहाँ पर तो दिया हुआ है, बट इसके पहले भी होगा तो आप लोग पहले भी करवा सकते हैं। ओके, ये सारा कुछ आपको मैंने बता चुका है, आप लोग इसे शेयर जरूर करना है। तो मिलूंगा नए अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, नमस्ते।